HARYANA सिविल सर्विस 2022 की तैयारी करने वाले सभी एस्पिरेंट को Disha classes की तरफ से हमारा नमस्कार। तो अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आगामी वीडियो के NOTIFICATION सबसे पहले मिल सके। HARYANA सिविल सर्विस 2022 का क्या NOTIFICATION आ रहा है? एक न्यूज़ सर्कुलेट हुई थी, अखबार की कटिंग है, लगभग सभी यूट्यूबर्स ने एक्सप्लेन कर दी। तो नो डाउट मीडिया की न्यूज़ है तो उनके पास तो और ज़्यादा ऑथेंटिक सोर्स होंगे, लेकिन काफ़ी जनरलाइज्ड कर दिया गया था कि सभी भर्तियां आ रही है। उस संदर्भ में मेरे पास कोई ऑथेंटिक नहीं थी तो मैंने उसको लेके वीडियो नहीं बनाया। हालांकि मैं ये मानता हूं कि मुझसे तो अधिक जानकारी रखते होंगे अगर पत्रकार हैं तो। लेकिन क्या HCS 2022 का NOTIFICATION आ रहा है? तो बिल्कुल मैंने आपको कहा था ये एक्सपेक्टेड है, लेकिन ये कब आ रहा है थोड़ा सा इसको लेके डाउट था। लेकिन अब ऐसा प्रतीत हो रहा है कि दिसंबर 2022 तक आपका NOTIFICATION आके फॉर्म ओपन हो जाएंगे। तो उसके बाद जो अगला सवाल है, जो कमेंट सेक्शन में भी आपने देखा होगा पिछले वीडियोज के काफ़ी पूछा जा रहा था कि सर क्या जनवरी में प्रारंभिक परीक्षा हो जाएगी? तो आप एक चीज़ जनरल, जैसे आज आपने पीजीटी का NOTIFICATION देखा, आज अगर जो 19 तारीख से स्टार्ट होंगे और तकरीबन 12 फरवरी दिसंबर तक भरे जाएंगे। तो कहने का मतलब अगर दिसंबर में NOTIFICATION आता है तो जनवरी तक तो उसके फॉर्म ही फिल किए जाएंगे। फिर उसके बाद उसके मिनिमम 40 टू 60 डेज का टाइम होता है जो प्रीलिमिनरी के लिए दिया जाता है। तो मेरा मानना है कि अगर सेम शेड्यूल रखा गया और नवंबर लास्ट की बजाय दिसंबर तक भी अगर फॉर्म NOTIFICATION आता है, जनवरी तक फॉर्म फिल करे जाते हैं, तो मार्च या अप्रैल। और जहां मैं इस चीज़ को जितने नज़दीकी से देख रहा हूं, मुझे जो मानना है, मेरा मानना है जून 2022। लेकिन ये कोई मेरा मानना है, सिर्फ इसको आप ऑथेंटिक ना माने, क्योंकि HPSC बड़े अनप्रेडिक्टेबल डिसीजंस लेती है जिनके बारे में आपने पहले भी देखा होगा। तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं है कि वो दिसंबर में NOTIFICATION निकाल के जनवरी तक फॉर्म फिल करा के और मार्च से पहले पहले इसका प्रीलिमिनरी कंडक्ट करवा लें, क्योंकि सरकार 2023 में रिक्रूटमेंट की बाढ़ लाएगी। युवाओं में बेरोजगारी का जो बड़ा नाराजगी है, चुनावी वर्ष है 2024, उससे पहले 23 में काफ़ी बड़ी संख्या में नौकरी लगा के जनता को इस मामले में संतुष्ट करने की कोशिश की जाएगी। और अगर एक गांव से 10 नौकरी भी लग जाती है तो सरकार को कहने को हो जाता है कि जो पढ़ रहे थे वो तो लगे ही हैं। हालांकि नंबर ऑफ पोस्ट ये काफ़ी सारी चीज़ें होगी। तो आप परीक्षा की तैयारी शुरू कर दीजिए। कहाँ से शुरू किए करें तो मैं आपको फिर से वही हिस्ट्री, पॉलिटिकल, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स, ये चार मेजर सब्जेक्ट हैं जिनका वेटेज कभी कम नहीं होता। तो इन चारों को आप अब डीपली पढ़िए, क्योंकि आपने पिछली बार का जो HCS का पेपर देखा तो आपने डेफिनेटली देखा होगा कि कितना डीप सवाल पूछा जा रहा है। एक सवाल के अंदर चार चार फैक्ट हैं वो चेक किए जा रहे हैं। तो अगर आप कहीं भी चूक जाते हैं तो आपसे अटेम्प्ट करने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत हो रही है। और कट ऑफ बहुत ज़्यादा हाई रहती है नंबर ऑफ वैकेंसीज कम होने की वजह से। जैसे अगर 100 वैकेंसी आई तो मात्र 1200 बच्चे ही मेंस लिखेंगे।
तो लगभग एक लाख सत्तर हजार फॉर्म में से बारह सौ बच्चे अगर सेलेक्ट होंगे तो डेफिनेटली कट ऑफ अप जाएगी। वहीं आरपीएससी में हज़ार पोस्ट आती है, हज़ार पोस्ट में पंद्रह हज़ार लोग क्वालिफाई करते हैं, कई बार बीस हज़ार तक लोग क्वालिफाई करते हैं, इसलिए उनकी कट ऑफ अप्रोक्सीमेटली थोड़ी कम चली जाती है। तो आप HARYANA की तैयारी कर रहे हैं तो आप मान के चलिए कि आपको टॉप बारह सौ नहीं, आपको टॉप फाइव हंड्रेड में आना है ताकि आप इजीली मेंस की तैयारी भी शुरू कर सकें। तो अगर इस तरह की कोई बात चल रही है तो ये तो टैली हो गया मुझे कि NOTIFICATION आ रहा है, लेकिन NOTIFICATION क्या अभी आ जाएगा और जनवरी में हो जाएगा, तो ये थोड़ा अप्रासंगिक सा प्रतीत हो रहा है मुझे, क्योंकि मिनिमम सिक्सटी डेज सरकार देगी एटलीस्ट प्रीलिमिनरी के लिए। लेकिन आप देखेंगे कि पिछली बार के पेपर से आपको ये तो महसूस हो गया होगा कि साठ दिन बहुत कम अवधि होते हैं, तो साठ दिन तैयारी के मिलेंगे, तीस दिन फॉर्म फिल करने के, तो यानी आज से लगभग सौ दिन बाद आपका कभी भी प्रीलिमिनरी एग्जाम हो जाएगा। तो अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है। HARYANA में काफ़ी अच्छा पे स्केल है, काफ़ी इज्जत है, काफ़ी रुतबा है इस पोस्ट का। अदर स्टेट के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा फैसिलिटीज़ भी मिलती है, गनमैन वगैरह, और आप एक बहुत ही अच्छी सम्मानजनक एक जिस जिस लाइफ की कल्पना की होती है आप उसमें पहुंच सकते हैं। लेकिन आपको तैयारी भी उसी अनुपात में उतने ही जोर शोर से करनी होगी, क्योंकि मेहनत तो इसमें असीमित है, उसके बाद आप सिलेक्शन की ओर बढ़ पाते हैं। तो Disha classes पे आप जुड़े रहें, यहाँ भी तैयारी होगी, धीरे धीरे शुरू करते जा रहे हैं। अब हंड्रेड डेज बचा है तो हमें भी अब रेगुलर एक से दो वीडियो शुरू कर रहे हैं। तो अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लें ताकि आपको आगामी NOTIFICATION अचीव करने में दिक्कत ना हो। वीडियो में अंत तक जुड़े रहने के धन्यवाद। फिर भी अगर आपकी कोई क्वेरीज है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, आपको जवाब देने की पूरी कोशिश की जाएगी।